हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। क्लास का शेड्यूल ऊपर दिख रहा है, आप देख लीजिए प्यार से। PVR Study channel number तीन पर ऊपर की दो क्लास चलती है, ए और बी वाली, सी और डी वाली PVR Study Allahabad channel पे चलती है। चलिए आज की क्लास पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है, कह रहा है कि छः सेंटीमीटर, दो आठ सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर त्रिज्याओं वाले धातु के ठोस गोलों को पिघलाकर एक बड़ा सा गोला बनाया जाता है, समझ रहे हो? और फिर इस गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें आपको थोड़ा सा सीखना है, वो क्या है कि मान लो छोटी-छोटी ये दोनों डिब्बियां हैं, जैसे इन्हें देखो, देख रहे हो प्लास्टिक है ना ये, इन दोनों को पिघला दिया जाए, गला दिया जाए और गला करके एक बड़की डिब्बी बनाया जाए और इनकी कुछ चीज़ें दी गई हैं, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, तो ये बताओ इसका क्या होगा, ये पूछा गया है। भाई कोई चीज़ जब पिघलाया जाता है, गलाया जाता है, तो वो एकदम ऐसा हो जाता है उससे कुछ भी बनाया जा सकता है। जैसे मिट्टी ले लो, लुगदी गूंज लो, गूंथने के बाद में बना सकते हो ना। चलो फिलहाल क्वेश्चन पे बात करते हैं। आ, इसको ऐसे समझो, छः आठ और दस ना, ठीक है। तो ये एक गोला है भैया, एक ठी और गोला है, ये एक ठी और गोला है। इसकी त्रिज्या छः है सेंटीमीटर, इसकी त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है, इसकी त्रिज्या दस सेंटीमीटर है। इनको पिघला दिया जाता है, गला दिया जाता है। थोड़ा सा समझना, मुझे लग रहा है थोड़ा कुछ गड़बड़ कर रहा है क्या ये, नहीं ना, ठीक है चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो पिघला करके एक बड़ा सा गोला बनाया जाता है ये, ओके, इतना पक्का ना, मस्त है एकदम। चलो अब देखो बड़ा वाला गोला आपको दिख रहा है ना, इसका क्या करना है, ये रेडियस हमें फाइंड करना है, यानी इसको गला करके, इसको पिघला करके तीनों को ये बनाया जा रहा है। आइए हल करते हैं, कैसे करेंगे। जो जो दिया है पहले तो लिख लो। देखो भैया इसमें तीन त्रिज्याएं दी गई है ना, तीन दी गई है ना, तो लिखो फटाफट, क्या लिखोगे, लिखो दिया है, आ, यहाँ नीचे लिख लेते हैं, यहीं से सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। लिखो दिया है आर वन इक्वल छः सेंटीमीटर, are two equal आठ सेंटीमीटर और आर थ्री ये भी लिखो दस सेंटीमीटर। और भी कुछ दिया है क्या इसमें, नहीं दिया है ना। अब बड़े गोले की त्रिज्या हम इसको कैपिटल आर मान ले रहे हैं, ठीक है, ये हमें निकालना है, तो ये कैपिटल आर बराबर हमें फाइंड करना है, ठीक है भाई, ओके। अब मैं ये गोला मिटाऊंगा नहीं, नहीं मिटाऊंगा, चलो नीचे लिख देता हूँ, काहे को टेंशन लेते हो, जाने दो। चलो अब देखो समझो कैसे क्या करना है। ये दिया है, कह रहा है कि इन तीनों गोलों को पिघला करके गला करके एक नया गोला बन रहा है और नई का गोला ये है, यानी इनकी जो त्रिज, एक प्रकार से अगर हम क्षेत्रफल की बात करें वो कंप्लीटली इसके वाले के बराबर होगा ना, होगा तो ठीक है, निकालो, लिखो प्रश्नानुसार।
लिखो फट से अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. इसको आप चाहे तो लिख लीजिए या समझ लीजिए। तीनों गोलों के जो आयतन का योग होगा, आ, मतलब volume of small three sphere equal volume of big sphere. Okay, इसको लिख लीजिए। अब क्या करेंगे हम, तीनों गोलों के आयतन को जोड़ेंगे और बराबर करके बड़के वाले के बराबर कर देंगे। ठीक है, ये पूरा लिख लीजिए, फिर मैं इसको मिटाऊंगा पूरा। जल्दी से लिख लीजिए, इतना बना लीजिए, फिर मिटाने के बाद हम जहां से लिखेंगे आपको वहां से करना है। जल्दी करिए, नोट करो फटाफट, इधर साइड का लिख लो बस। चलो हो गया, ये फार्मूला मैंने सब लिख दिया है। देखिए जो आपको पता है गोले का आयतन होता है वो चार बटा तीन पाई आर क्यूब यही होता है ना। यहाँ पर आर अलग अलग है इसलिए मैंने R one R two R three के रूप में कर दिया है। तो देखो बच्चों, इसमें आप एक काम कर सकते हो, four upon three pi common ले सकते हो सब में। तो ये आर वन का क्यूब और ये are to का क्यूब और ये आर थ्री का क्यूब बचेगा। ठीक है, ओके, नो डाउट इसमें। और इक्वल ये फोर अपान थ्री पाई, आ, इसको भी हम अलग कर सकते हैं आपको समझाने के लिए, समझना। अब ये कैंसिल हो जाएगा पूरा का पूरा, चार बटा तीन पाई। आर वन का मान आपको पता है कि छः दिया है, छः का क्यूब, are to का मान आठ दिया है और आर थ्री का मान दस दिया था, और ये आर कैपिटल वाले का मान हमें निकालना था। तो भाई सीधी सी बात है, छः छः छत्तीस, छक्का दो सौ सोलह होता है, आठ अठाई चौंसठ, आठ पाँच सौ बारह होता है, और ये दस का आप दस में गुणा करोगे फिर दस से करोगे एक हज़ार होगा, इक्वल are का क्यूब। इनको जोड़ लीजिए, हमें जहाँ तक लग रहा है सब ये सत्रह सौ अट्ठाईस होगा, ऐसे कुछ होगा ना, जोड़ के मुझे बताना कितना होगा, ऐसे होगा ना। इक्वल क्या हो जाएगा आर, क्योंकि हमने इधर से ये क्यूब हटाया है तो इधर ये घनमूल का चिन्ह लग जाएगा, इसका घनमूल करोगे ट्वेल्व आएगा। और ये निकालना क्या था हमें, त्रिज्या निकालनी थी ना, सारी त्रिज्याएं मीटर में दी गई थी इसलिए क्या है मीटर में दिया गया है, तो इसे आप ऐसे लिख सकते हो बारह मीटर, यानी कैपिटल आर जो नया वाला गोला बनेगा दोनों को पिघला करके तीनों को छोटों को, उनकी त्रिज्या कितनी होगी बारह मीटर। किसी को कोई डाउट नहीं ना? इस तरह से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। जल्दी से फट से इसको लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, झट से देर ना करो, बहुत जल्दी करो, स्क्रीनशॉट लो जल्दी से तुरंत। हो गया, चलिए बढ़ते हैं अगले तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरे क्वेश्चन पे आगे जाने से पहले बच्चों एक बात ध्यान दीजिए, आपकी एक नए बैच शुरू हो रही है 9th और 10th की, वो रात में सॉरी दस जुलाई से आ रही, ठीक है। कक्षा नौ और दस की एक नई बैच PVR study 3.0 channel पर नौ दस जुलाई से आ रही है। क्लास का शेड्यूल स्क्रीन पे देख लीजिए। अगले क्वेश्चन पे तुरंत बढ़ते हैं आगे।
थर्ड नंबर देखिए, कह रहा है कि व्यास सात सेंटीमीटर वाला एक कुआँ है जो कि उसे क्या किया जाता है, बीस मीटर गहरा खोदा जाता है और जो मट्टी निकलती है कुआँ खोद के उससे बाईस मीटर लंबा इंटू चौदह मीटर चौड़ा एक चबूतरा बना दिया जाता है। तो कह रहा है कि इस चबूतरे की ऊंचाई क्या होगी। देखो भाई सीधी सी बात ये है कि ये क्या है, कुआँ है। कुआँ बेलन के आकार का होगा, ऐसे गहरा होता है ना, ऐसे होता है ना कुआँ, समझना। देखो बच्चों यहाँ पे समझो, आ, ये क्या है, बीस मीटर गहरा है, ठीक है, और इसकी जो और क्या दिया है, सात मीटर व्यास दिया है। कितना दिया है, सात मीटर, ठीक है। यानी यहाँ से आर बराबर क्या होगा, सात बटा दो मीटर, ठीक है। तो चलो अब क्या करोगे, कह रहा है इससे जो मिट्टी निकल रही है वो twenty two into fourteen metre वाला एक चबूतरा बना दिया जाता है। तो चबूतरा हम इधर साइड में कहीं बना लेते हैं, आइए इधर साइड में। कह रहा है लंबाई ज़्यादा है चौड़ाई कम है, इसका मतलब वो आयत के आकार का होगा, सीधी सी बात है, इसके कहने से ही स्पष्ट हो रहा है। तो चबूतरा जो होगा वो थ्री डी होगा, यानी घनाभ आकार का होगा। क्यों भैया, घनाभ आकार का होगा ना, ऐसे ही कुछ होगा, घनाभ आकार का होगा, तभी तो इसमें ऊंचाई होगी, कोई टाट पट्टी तो है नहीं। आप समझने की कोशिश करो, ओके। इसकी ये ट्वेंटी टू मीटर है और इसकी चौड़ाई ये ये कितना है, चौदह मीटर, जो भी दिया आपका वगैरह वगैरह, ठीक है। समझो अब हमें क्या निकालना है, इसकी ऊंचाई ये निकालना है, एच हाइट, ओके। चलो देखो सीधी सी बात है, ये बेलन है, बेलन का जो आपका आयतन होगा, सॉरी हाँ वही मतलब मान लो बेलन का आयतन इस घनाभ के आयतन के बराबर होगा, मतलब मैथ की भाषा में बात करें, बाकी जो क्वेश्चन कह रहा है वैसे कुएँ का आयतन चबूतरे के आयतन के बराबर होगा। लगा लो फटाफट, आ जाएगा एच का मान। लिखिए, कुएँ का आयतन बराबर आयताकार चबूतरे का आयतन, volume of well equal volume of platform, platform बोल सकते हो उसे। फार्मूला तो आप सबको पता है, आ, बेलन का आयतन जानते हो पाई आर स्क्वायर एच, और चबूतरे का आयतन क्या होगा, अरे भाई घनाभ का आयतन एल गुणे बी गुणे एच ना, तो ठीक है चलो कर लो। इसका कुएँ का आयतन क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच, इसका एल बी एच, ओके। क्यों भाई यही है कि कुछ और है, रख लीजिए। पाई का मान यहाँ पर आप ट्वेंटी टू अपान सेवन रखोगे, आर का मान अगर बात करें कुएँ में तो सेवन अपान टू है, इसका स्क्वायर मतलब सेवन अपान टू दो बार इंटू एच मतलब हाइट, इक्वल, इसमें देखो एच निकालना है, इसकी हाइट तो दी गई थी क्या? हाँ, इसकी हाइट तो ट्वेंटी दी गई है, इसको आप रख दोगे सीधा सीधा। इसमें देखो एल ट्वेंटी टू, ये फोर्टीन इंटू एच, ये एच हमें क्या करना है, निकालना है। आसान है, हल कर लीजिए, बहुत ईजी है। देखिए समझिए, सेवन से सेवन कैंसिल, दो से इसको काटोगे ग्यारह आएगा, अब दो से इसको काट दो तो दस आएगा, ग्यारह सते सतहत्तर, दस का गुणा करोगे सात सौ सत्तर, चौदह का इसमें गुणा कर दो कितना आ जाएगा, कुछ मत करो, कुछ मत करो, मैं बता रहा हूँ, बाईस गुणे चौदह गुणे एच, ये सात सौ सत्तर इधर आएगा तो ये उधर मल्टीपल में, इधर डिवीजन में आ जाएगा, मतलब भाग में आ जाएगा, तो इतना मैं कर सकता हूँ, है ना। अब इसे आप काट सकते हो, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, जीरो आया, फोर्टीन वन जा फोर्टीन, फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी, यानी हम कह सकते हैं पाँच बटे दो बराबर एच। क्यों, क्लियर ना? यहाँ से आप जब एच की वैल्यू फाइंड करोगे तो टू पॉइंट फाइव मीटर आएगा, मतलब ढाई मीटर ऊंचा है चबूतरा। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगर इसमें किसी को कोई डाउट रह गया, कुछ भी पूछना है तो बोलो। पूरा क्वेश्चन एक साथ स्क्रीन पे दिख रहा है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आप पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ की NCERT मैथमेटिक्स, एक्सरसाइज चल रहा है थर्टीन पॉइंट थ्री और क्वेश्चन नंबर थ्री हो चुका है। बहुत जल्दी करें, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने तुरंत। प्यारे बच्चों, इससे बड़ी क्लास तो आप देखते हो नहीं ज़्यादा बड़ी, तो मैं और जो क्वेश्चन है उन्हें अगली क्लास में करवाऊंगा। इंतजार करिएगा। क्लास को अपने सभी सहपाठियों में फटाफट शेयर कर दें जिससे आपको बेहतरीन समझ में आए। वीडियो को रोक रोक के लिखा करें जिससे कि आगे ना जाने पाए, ठीक है। कुछ भी डाउट होता है कमेंट करिए, मैं सब बताऊंगा। आप कमेंट कर रहे हो मैं देख रहा हूँ, लेकिन मैं बाद में बताऊंगा क्योंकि अभी पढ़ाते वक्त समय नहीं होता है, पढ़ाने दीजिए।